Hello friends, welcome you to your own study channel Ab Padhega India में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं KBC NANO पब्लिकेशन का Bihar daroga mains का मॉडल टेस्ट पेपर वन। अभी तक आपने प्लेटफॉर्म वॉल्यूम टू एवं एडिटोरियल वॉल्यूम फर्स्ट से मॉडल टेस्ट पेपर सॉल्व कर रहे थे। अभी editorial volume two model model test paper आपका मार्केट में अवेलेबल नहीं है, वो थर्टी फर्स्ट अगस्त तक मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। तो आपको भी इसका मॉडल टेस्ट पेपर का सॉल्यूशन हमारे चैनल के थ्रू आपको अवेलेबल करा दिया जाएगा। तो अभी तक, अभी के लिए हम KBC NANO पब्लिकेशन का मॉडल टेस्ट पेपर फर्स्ट देखते हैं। तो आइए क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए क्वेश्चन कह रहा है, हमारा फर्स्ट नंबर क्वेश्चन कह रहा है, एक कटा हुआ हीरा जगमगाहट के साथ चमकता है। हीरा है क्या? हीरा एक हार्डेस्ट मटेरियल है जो कि कार्बन का एलोट्रॉप है। हीरा का रिफ्लेक्टिव इंडेक्स इट मीन्स अपवर्तनांक 2.417 होता है, जिसकी वजह से इसका क्रिटिकल एंगल इट मीन्स क्रांतिक कोण 24 डिग्री होता है, जिसकी वजह से कटा हुआ हीरा में पूर्ण आंतरिक परावर्तन यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है, जिसकी वजह से हीरा चमकता है। हीरा को जब विशेष रूप से काटने पे हीरा के पृष्ठों पे बार बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है, जिसकी वजह से हीरा क्या होता है, चमकता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं सुमेलित है? तो देखिए हम यहाँ शुरू से मिलाते हैं। इंसुलिन, इंसुलिन क्या है? इंसुलिन आपका एक एंजाइम है जो कि रिलीज होता है पैनक्रियाज ग्लैंड से। इंसुलिन क्या करता है, ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है, तो ये सही सुमेलित है। अब देखिए नेक्स्ट बी ऑप्शन क्या रहा है, मेलाटोनिन। मेलाटोनिन जो है वो रिलीज होता है पाइनल ग्लैंड से, जो कि हमारे निंद्रा का नियंत्रण करता है, ये भी सही है। ऑप्शन नंबर सी देखिए ऑक्सीटोसिन है जो कि स्तन ग्रंथियों दूध का निस्तारण में यूज होता है, हेल्प करता है, तो ये भी सही है। इसका सिक्रेशन पिट्यूटरी ग्लैंड से होता है। नेक्स्ट देखिए डी है गैस्ट्रीन, यहाँ दिया हुआ है रक्तचाप का नियंत्रण, तो गैस्ट्रीन जो है इसका सिक्रेशन स्टोमस में होता है। गैस्ट्रीन हार्मोन एक पाचन हार्मोन है जो पाचन संस्था, पाचन की जैविक क्रियाओं को नियंत्रित करता है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बनिक अम्ल अंगूर, इमली तथा केला में प्रचुर मात्रा में विद्यमान है? तो देखिए अंगूर, इमली तथा केला में प्रचुर मात्रा में टार्टेरिक अम्ल विद्यमान होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पित्ताशय में उपस्थित पत्थर निम्नलिखित में से किसका पाचन प्रभावित करता है? पित्ताशय यानी गॉल ब्लैडर, गॉल जिसे जो कि लीवर के ठीक नीचे होता है, या नाशपाती के आकार का थैलीनुमा अंग होता है। सामान्यतः इसका कार्य पित्त को इकट्ठा करना एवं उसे गाढ़ा करना है। पित्त क्या है? पाचक रस है जो कि भोजन को पचाने में हेल्प करता है, तो यह वसा युक्त पदार्थों को पाचन में मदद करता है। तो जब अगर पित्ताशय में उप, उपस्थित पत्थर हो जाएगा, पथरी हो जाएगा, तो जिसकी वजह से क्या होगा, वो ये हेल्प करता है वसा युक्त भोजन को पचाने में। तो अगर पथरी हो जाएगा तो क्या होगा, वसा युक्त पदार्थों के पाचन में आपको कठिनाई होगी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी बसा बसा का पाचन को प्रभावित करता है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, राइट लेफ्ट साइड में क्या है, पॉल्यूटेंट है, प्रदूषक है, और इस पॉल्यूटेंट से होने वाली बीमारी जो है आपके राइट साइड में दिया हुआ है। देखिए पहला ऑप्शन क्या कह रहा है आपका, पारा कह रहा है। पारा से कौन सा डिजीज कह रहा है आपका, मीनामाटा डिजीज, तो ये सही है, पारा से मीनामाटा डिजीज होता है। मीनामाटा डिजीज है क्या, एक न्यूरोलॉजिकल सिंड्रोम है जो कि मरकरी यानी पारा की वजह से होता है। नेक्स्ट देखिए कैडमियम है, कैडमियम की वजह से क्या होता है, इटाई इटाई बीमारी होता है, ये सही है। इटाई इटाई बीमारी जो है डिजीज है वो अस्थि रोग है जो कि कैडमियम की वजह से होती है। ये सर्वप्रथम कहाँ हुआ था, जापान में हुआ है। नेक्स्ट आपका क्या है, नाइट्रेट आयन, तो नाइट्रेट आयन से क्या होता है, ब्लू बेबी सिंड्रोम होता है, ये भी आपका सही है। ऑप्शन नंबर डी देखिए फ्लोराइड आयन, उससे अपच लिखा हुआ है, ये गलत है। फ्लोराइड आयन होता है ये हमारे टिथ के लिए बहुत ही यूजफुल होता है, लेकिन एक लिमिट तक, इसकी एक परमिसिबल लिमिट होती है, परमिसिबल लिमिट के अंदर तक लेने पे ये हमारे दांतों को हेल्प करता है, लेकिन अगर उससे ज़्यादा अगर फ्लोराइड हम ले लेते हैं, इंटेक कर लेते हैं, तो इससे दांतों की बीमारी होती है जिसको फ्लोरोसिस कहा जाता है। इस बीमारी में दांतों का क्या होता है, बाह्य आवरण जो होता है वो प्रभावित होता है, दोनों साइड क्या होता है, पीलापन आ जाएगा। तो इस बीमारी को क्या कहते हैं, फ्लोरोसिस कहते हैं, जो कि फ्लोराइड आयन की वजह से होता है। तो इस, आपका ऑप्शन नंबर डी है वो सही से सुमेलित नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स, मिर्च की तीक्ष्णता का कारण क्या है? तो मिर्च के तीखेपन का कारण इसमें उपस्थित कैप्सी कैप्सिसिन नामक एक एल्केलाइड जिम्मेदार होता है। लाइकोपीन की उपस्थिति के कारण टमाटर का लाल रंग, सॉरी टमाटर का रंग क्या होता है, लाल होता है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है लाइकोपीन, जिसकी वजह से क्या होगा, टमाटर का रंग लाल होगा। दूसरा ऑप्शन आपका क्या दिया हुआ है, कैप्सिसिन, तो इसकी वजह से मिर्च में क्या होगा, तीखापन होगा। तो ये हमारा सही आंसर हो जाएगा आपका। और नेक्स्ट देखिए कैरोटीन, कैरोटीन की वजह से गाजर का रंग पीला होता है और एंथोसाइनिन की उपस्थिति की वजह से लाल रंग होता है। तो अब क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर हो जाएगा कैप्सिसिन, जो जिसकी वजह से मिर्च में तीखापन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, question number seven, vitamin E का महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत आपका गेहूं का अंकुर का तेल होता है। इसका तो सही आंसर हो जाएगा option number C. Vitamin E वस्तु वसा में घुलनशील विटामिन है, मतलब ये फैट सॉल्यूबल विटामिन है। विटामिन ई क्या है, फैट सॉल्यूबल है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है, मस्तिष्क जिम्मेदार है। हम ऑप्शन की ओर चलते हैं सोचने के लिए, तो ये सही है, सोचने के लिए हम मस्तिष्क से ही सोचते हैं। हृदय गति नियंत्रण के लिए हृदय गति नियंत्रण भी मस्तिष्क से ही होता है। शरीर के संतुलन के लिए ये भी आपका मस्तिष्क के थ्रू होगा होता है, तो इसका सही होगा आपका, और ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा, उपयुक्त तीनों। तो अगर हम मस्तिष्क की बात किया कर लें तो हमारा मस्तिष्क अत्यंत संवेदनशील एवं मुलायम होता है। आप देखिएगा कि मस्तिष्क को दो भागों में बांटा गया है, अग्रिम भाग और पार्श्व भाग। तो अग्रिम भाग जो होता है वो सेलिब्रम तथा आपका डाइनोसिलो सिफिलॉन से बन, बना होता है, जो कि सेलिब्रम जो होता है बुद्धिमत्ता और याददाश्त का केंद्र होता है। अब डाइनोसिफिलॉन दो भागों में से, से बना मिलकर बना होता है, थैलेमस एंड हाइपोथैलेमस। आपका जो होता है थैलेमस जो हुआ वो हाइपोथैलेमस हुआ भूख, प्यास, प्यार तथा ताप घृणा के लिए जिम्मेदार होता है। अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। दृष्टि दोष मायोपिया वाला व्यक्ति देख सकता है। तो देखिए मायोपिया को हम क्या कहते हैं, निकट दृष्टि दोष। तो निकट से समझिए, अगर निकट दृष्टि दोष है तो निकट की वस्तु को वो देख सकता है और दूर की वस्तु को नहीं देख सकता है। अब इसमें अगर बात किया जाए कि कौन सा लेंस यूज होता है उसको ठीक करने में, तो निकट क्या है, तीन है, तीन वर्ड से बना है, न क ट जो है निकट है, तो तीन का क्या हो जाएगा चार, मतलब ये अवतल लेंस है, इसको हम क्योर करेंगे, मतलब निकट दृष्टि दोष जिसे होगा उस वो अवतल लेंस लगाएगा। अगर दूर दृष्टि दोष जिसे है, दूर में दो वर्ड है तो वो उत्तल लेंस, मतलब दो का तीन, ऐसे याद रखिएगा। नेक्स्ट, तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका नाइन का ए, नज़दीक की वस्तु को वह स्पष्ट रूप से देख सकता है निकट दृष्टि मायोपिया वाला पेशेंट, और दूर की वस्तु से नहीं देख सकता है। तो right answer option number A हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, <coughs> सॉरी, रोगियों के दांत देख, देखने में दंत चिकित्सकों द्वारा प्रयुक्त दर्पण होता है। तो आप देखिएगा अवतल दर्पण हम क्या करते हैं इसमें यूज करते हैं, दंत चिकित्सक द्वारा यूज किया जाता है अवतल दर्पण रोगियों के दांत देखने में। अब तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अवतल दर्पण। उत्तल दर्पण जो होता है प्रत्येक क्या होता है कि उस प्रत्येक दशा में प्रतिबिंब जो होता है दर्पण के पीछे उसके ध्रुव पर या फोकस के बीच वस्तु से छोटा और सीधा और आभासी बनता है। तो इस, इसका उपयोग गाड़ी में में किया जाता है पीछे के दृश्य देखने के लिए। और उत्तल दर्पण जो अवतल दर्पण होता है वो अंदर का तल परावर्तक होता है, इसके द्वारा प्रतिबिंब दर्पण के सामने बना बड़ा सामने और बड़ा बनता है, इसलिए इस दर्पण का प्रयोग दंत चिकित्सकों द्वारा किया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें, क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्नलिखित में से कौन सी अदिश राशि है? दो तरह की राशि होती है, सदिश और अदिश। तो सदिश राशि अदिश राशि जो होती है उसमें क्या होता है कि हमारा सदिश राशि में जो दर, दरमियान होता है उसके साथ साथ उसका डायरेक्शन भी होता है, तो परिमाण की आवश्यकता होती है और उसके साथ साथ डायरेक्शन की आवश्यकता होती है।
सदिश सॉरी अदिश इट मीन्स आपका स्केलर क्वांटिटी हो गया और सदिश मतलब वेक्टर क्वांटिटी। अगर स्केलर क्वांटिटी की बात किया जाए तो उसमें सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है और वेक्टर क्वांटिटी की बात किया जाए तो मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि सदिश राशि कौन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, सॉरी अदिश राशि कौन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रेशर जो है वो आपका स्केलर क्वांटिटी है। तो इलेवन का सही आंसर हो जाएगा दाब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, वायु में ध्वनि तरंग होती है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अनुदैर्ध्य हो। ये ध्वनि एक यांत्रिक तरंग है, इसके संरचना के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, संचरण के लिए मतलब इसके फ्लो के लिए। एक ध्वनि अगर हम यहाँ से बोल रहे हैं और वहाँ तक आप जाने के लिए उसे कोई ना कोई मीडियम की ज़रूरत होती है। वैक्यूम में कभी भी साउंड ट्रेवल नहीं कर पाता है। तो ट्वेल्व का सही आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखिए, विद्युत शक्ति की इकाई है, तो विद्युत शक्ति की इकाई क्या होती है? वॉट होता है। अब देखिए एम्पियर किस, अगर हम बात की जाए एम्पियर की तो ampere electric current it means विद्युत धारा का यूनिट है। बी ऑप्शन क्या कर रहा है? बोल्ट, बोल्ट पोटेंशियल डिफरेंस का यूनिट है। कूलम जो है आपका इलेक्ट्रिक चार्ज का यूनिट है और वॉट क्या है आपका विद्युत शक्ति का यूनिट है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, नीला थोथा रासायनिक रूप से है, तो नीला थोथा या तूतिया या कॉपर सल्फेट बोलते हैं, ये आ, आपका अकार्बनिक यौगिक है जिसका रासायनिक सूत्र होता है सी यू एस ओ फोर, मतलब कॉपर सल्फेट, इसे क्यूप्रिक सल्फेट भी कहते हैं। तो आपका इसका नीला थोथा रासायनिक रूप है किसका? कॉपर सल्फेट का, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आप देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, धातु अपनी वास्तविक स्थिति में विद्यमान होती है। तो धातु वे तत्व है जो धनायन से बन, धनायन बनाते हैं एवं अन्य धातु परमाणु के साथ आपके मेटेलिक बॉन्ड बनाते हैं किसी अन्य धातु परमाणु के साथ। तो आपके ये मुक्त स्थिति में अपने वास्तविक रूप में विद्यमान होते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मुक्त स्थिति में। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, यदि हम पेड़ की शाखा को तेजी से हिलाएं तो कुछ पत्तियां पेड़ से अलग हो जाती है, ये किसकी वजह से होता है? ये जड़त्व की वजह से होता है। यदि किसी पेड़ की शाखा को हिलाया जाए तो जड़त्व के नियम के कारण पत्तियां अपनी मूल स्थिति में रहने का प्रयास करेगी, इसी क्रम में पेड़ अलग, पेड़ से अलग हो जाती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है, मतलब केमिकल रिएक्शन का। दो तरह के होते हैं आपके, फिजिकल रिएक्शन और केमिकल रिएक्शन। अब देखिए फिजिकल रिएक्शन जो होता है तो उसमें क्या होगा कि एक फॉर्म से वो दूसरे फॉर्म में आया तो फिर आफ्टर डैट वो दूसरे फॉर्म से फर्स्ट फॉर्म में कन्वर्ट हो सकता है। जैसे अगर वाटर से आइस बना है तो फिर क्या होगा, आइस से वाटर में कन्वर्ट हो जाएगा। ये आपका क्या है, फिजिकल रिएक्शन हुआ। लेकिन कागज़ का जलना जैसे है, कागज़ अगर जल गया तो वो क्या हो गया, राख में परिवर्तित हो जाएगा। अब राख कभी भी कागज़ के फॉर्म में नहीं आ सकता है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, केमिकल रिएक्शन हो जाएगा। तो कागज़ का जलना आपका क्या है, केमिकल रिएक्शन है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए अगर सारे ऑप्शन की बात कीजिएगा तो नर्म लोहे का चुंबकित होना, जैसे ही चुंबक हटाइएगा वो फिर आपके ओरिजिनल पोजीशन में आ जाएगा। जल में शक्कर का घुलना, उसके बाद फिर अगर हम उसको गर्म कर देंगे तो क्या होगा, पानी वाष्प बन के ऊपर हो जाएगा और उसके शक्कर बच जाएगा। तो ये सारे आपके क्या है, फिजिकल रिएक्शन, फिजिकल रिएक्शन है आपका, मतलब ये केमिकल परिवर्तन नहीं हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन, हाथी गुफा का अभिलेख किस शासक के विषय में जानकारी का स्रोत है? तो देखिए कि प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व में कलिंग भारत का एक अत्यंत शक्तिशाली राज्य बन गया था। यदि चेदी वंश के महामेघ वाहनकुल का शासन था। इसी वंश में सबसे शक्तिशाली राजा खारवेल हुए थे और उदयगिरी की पहाड़ी में के हाथी गुम्फा में शासक खारवेल का एक बिना तिथि का अभिलेख प्राप्त हुआ है। तो इसमें खारवेल के बचपन, शिक्षा, राजाभिषेक तथा राजा होने के बाद से तेरह साल के शासनकाल की घटनाओं का क्रमबद्ध विवरण किया गया है। तो यह अभिलेख इस खारवेल का इतिहास जानने का एकमात्र स्रोत है। तो आपका इसका सही आंसर हो जाएगा खारवेल हाथी गुफा का अभिलेख आपके खारवेल शासक से के बारे में सारी जानकारी देता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नाइनटीन देखते हैं। मध्यकालीन भारत के ऐतिहासिक स्रोतों में चकला शब्द का प्रयोग हुआ है। चकला क्या है? तो मध्य मध्यकाल में प्रशासन की सुविधा के दृष्टि से प्रत्येक प्रांत को अनेक सरकारों अथवा जिलों में विभाजित किया गया था। अब प्रत्येक सरकार अनेक उस सरकार को किसमें प्रा, प्रांगणों में विभाजित किया गया था और प्रत्येक प्रांगणों के अंतर्गत अनेक गांव आते थे। तो शाहजहां काल में कुछ प्रांगणों को मिलाकर एक नई इकाई बनाई गई थी जिसको चकला कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, सूबा और प्रांगणों के बीच की क्षेत्रीय इकाई था, लेकिन सरकार के समानार्थी नहीं था। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम ट्वेंटी देखते हैं। निम्नलिखित को काला कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो देखिए आपका दिया हुआ मोहम्मद शाह, जहांदार शाह, आलमगीर, अहमद शाह, ये सारे मुगल शासक थे। तो देखिए हम शुरू से देखते हैं, जहांदार शाह जो थे वो सत्रह से सत्रह सौ बारह से सत्रह सौ तेरह ईस्वी तक इनका शासनकाल था। उसके बाद कौन है, और जहाँ बात करें जहांदार शाह को तो इनको लंपट मूर्ख कहा जाता था। अब देखिए नेक्स्ट है मोहम्मद शाह। मोहम्मद शाह का शासनकाल था सत्रह सौ उन्नीस से सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी। तो इन्हें इनके रंगीन मिजाज की वजह से इनको रंगीला बादशाह के नाम से भी मोहम्मद शाह को जाना जाता है। उनके बाद अगर अहमद शाह आए, वो 1748 से 1754 तक शासन किया दिल्ली पे। उसके बाद आलमगीर द्वितीय थे 1754 से 1759 ईस्वी तक। ये सारे आपके मुगल सर, मुगल सम्राट थे। मोहम्मद शाह के शासनकाल में ईरान के सम्राट नादिर शाह ने नई दिल्ली पर आक्रमण किया था और नादिर शाह को ईरान का नेपोलियन कहा जाता है। आलमगीर द्वितीय के बाद मुगल सम्राट शासन में आपके शाह आलम द्वितीय, उसके बाद अकबर द्वितीय आए थे। और अगर ये क्वेश्चन जनरली पूछा जाता है मुगल बादशाह का अंतिम शासक कौन था, तो बहादुर से बहादुर शाह जफर था। अब देखिए अगर इसको सुमेलित करने का सही क्रम हो जाएगा तो पहले जहांदार शाह आए, उसके बाद मोहम्मद शाह आए, उसके बाद अहमद शाह आए और उसके बाद आलमगीर आए। तो आप इसको मैच कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 21, निम्न विदेशी यात्रियों में से किसने जहांगीर के शासनकाल में भारत की यात्रा की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आपका फ्रांसिस्को पल्सर्ट ने। तो 1626 ईस्वी में मुगल साम्राज्य पर एक लेख लिखा गया था जिसका अनुवाद डब्ल्यू एच मोरलैंड तथा पी गेल द्वारा अनुवादित किया गया है। अब देखिए बेल्जियम, ये जो फ्रांसिस्को पल्सर्ट थे वो बेल्जियम वासी थे। ये डच ईस्ट इंडिया कंपनी का अधिकारी था जो कि 1618 ईस्वी में कंपनी की व्यावसायिक सेवा से पूर्व पूर्व के लिए रवाना हुआ था तथा भारत में एक कनिष्ठ व्यापारी के रूप में नियुक्त हुआ था और मसूलीपट्टनम में से थल मार्ग द्वारा सूरत की यात्रा के पश्चात ये आगरा भेजा गया था, जहां वो 7 वर्षों तक रहा। उस समय भारत पे जहांगीर का शासनकाल था। तो इसका पूछा गया है आपको जहांगीर के शासनकाल में भारत की यात्रा किसने की, तो फ्रांसिस्को पल्सर्ट ने की। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 22, स्वतंत्रता पूर्व भारत में निम्नलिखित में से किसके केंद्रीय विधानसभा में स्वराज दल का समर्थन किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका मोहम्मद अली जिन्ना ने विधानसभा में स्वराज दल का समर्थन किया था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 23, कृष्णदेव राय ने किस नगर की स्थापना की? तो विजयनगर का सबसे महान शासक कृष्णदेव राय थे, जो कृष्णदेव राय ने नागलपुर नामक एक नए शहर की स्थापना की थी। इसके साथ ही प्रसिद्ध हजारा एवं विट्ठल स्वामी नामक मंदिर का भी निर्माण कृष्णदेव राव ने ही किया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नागल सॉरी नगलापुर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसके विरोध में रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड का परित्याग कर दिया था? तो इस रविन्द्रनाथ टैगोर ने जब जलियांवाला बाग नरसंहार हुआ था तो इसके विरोध में इन्होंने अपने नाइटहुड की उपाधि का परित्याग कर दिया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B Jallianwala Bagh नरसंहार।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? अब देखिए वन बाई वन देखते हैं। पानीपत का प्रथम युद्ध तो ये पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुआ था, ये सही है। पानीपत की प्रथम युद्ध में बाबर ने पहली बार आपका तोपखाने का प्रयोग किया था और ये किसके किसके बीच हुआ था? पानीपत की पहली लड़ाई बाबर जीता था। अब देखिए नेक्स्ट जो है खानवा का युद्ध। खानवा का युद्ध आपका बाबर और राणा संगा के बीच हुआ था, जो कि पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ था। इसमें भी बाबर की जीत हुई थी। नेक्स्ट है आपका घाघरा का युद्ध। तो घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में हुआ है और ये आपका अफगानों के साथ हुआ है और बाबर के बीच हुआ है। इसमें भी आपका बाबर की जीत हुई थी। नेक्स्ट है आपका चंदेरी का युद्ध। तो चंदेरी का युद्ध आपका पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में हुआ है, लेकिन यहाँ देखिए ऑप्शन आपका दिया हुआ है पंद्रह सौ तीस, जो कि पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में हुआ है। मेद बाबर और मेदिनी राय के बीच हुआ था, इसमें भी बाबर की जीत हुई थी। तो ये आपका चंदेरी का युद्ध है वो पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में हुआ है, ना कि पंद्रह ना कि पंद्रह सौ तीस ईस्वी में। तो ये जो ऑप्शन नंबर डी है वो गलत सुमेलित है, तो इसका सही आंसर यही हो जाएगा। आपको पूछ रहा है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, निम्नलिखित में से कौन त्रिकोणात्मक संघर्ष का हिस्सा नहीं था? तो अगर हम बात करें त्रिकोणात्मक संघर्ष था क्या, तो आठवीं शताब्दी में कन्नौज पर अधिकार करने के लिए तीन बड़ी शक्तियां जो थी, पाल, गुर्जर प्रतिहार तथा राष्ट्रकूट के बीच संघर्ष प्रारंभ हुआ था। यह संघर्ष दो सौ वर्षों तक चला था। इसे ही हम त्रि, त्रिकोणात्मक संघर्ष कहते हैं। और इस त्रिकोणात्मक संघर्ष का अंत गुर्जर गुर्जर प्रतिहार का अंतिम विजय से हुआ था। तो इस इस त्रिकोणात्मक संघर्ष में चोल इसमें हिस्सा नहीं थे लिए हुए थे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन देखते हैं। बिना बे, बिना बेगार के किसके सुदर्शन झील का जीर्ण किसने सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार किया है? तो आप देखिएगा कि जूनागढ़ अभिलेख से पता चला है कि एक सौ सत्तर ईस्वी में रुद्रदमन ने गिरनार के निकट सुदर्शन झील का मरम्मत बिना बेगार के लिए करवाई थी। यह झील समुद्रगुप्त सॉरी चंद्रगुप्त मौर्य के आदेश पर उनके राज्यपाल पुष्पगुप्त बैस द्वारा बनाई गई थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ये किसके आ, किसने करवाया था? तो रुद्र दमन प्रथम ने। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जलियांवाला बाग नरसंहार पर कांग्रेस जांच समिति की रिपोर्ट के प्रारूप लिखने का कार्य किन्हें सौंपा गया था? तो यह कार्य महात्मा गांधी को सौंपा गया था। जलियांवाला नरसंहार कब हुआ था? तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में हुआ था। और इस पर कांग्रेस जांच समिति के रिपोर्ट लिख रिपोर्ट के प्रारूप लिखने का कार्य महात्मा गांधी को सौंपा गया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित में से किसने उन्नीस सौ सैंतालीस के कांग्रेस कमेटी की बैठक द्वारा विभाजन के प्रस्ताव को पारित होने को राष्ट्रवाद का साम्राज्य संप्रदायवाद के पक्ष में समर्पण के रूप में लिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, doctor Kitchlew ने। तो डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू ने वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में कांग्रेस कमेटी की बैठक द्वारा विभाजन के प्रस्ताव के पारित होने पर राष्ट्रवाद का संप्रदायवाद के पथ में समर्थन के रूप में लिया था। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी। साराबंदी आंदोलन 1922 किसके नेतृत्व में प्रारंभ हुआ था? तो साराबंदी आंदोलन का प्रारंभ 1922 ईस्वी में हुआ था, जो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में हुआ था। और ये आंदोलन किसानों ने कर ना देने के, इस आंदोलन में किसानों ने कर ना देने का निर्णय लिया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Sardar Vallabh Bhai Patel. अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। लंदन में इंडिया हाउस के संस्थापक कौन थे? तो इंडिया हाउस 1905 से 1910 के दौरान लंदन में स्थित एक अनौपचारिक भारतीय राष्ट्रवादी संस्था थी। इसकी स्थापना ब्रिटेन के भारतीय छात्रों में राष्ट्रवादी विचारों का प्रचार करने के लिए श्यामाजी कृष्णन श्यामाजी कृष्ण वर्मा द्वारा की गई थी। तो यही पूछ रहा है आपसे कि इसके संस्थापक कौन थे, तो इसके संस्थापक हो जाएंगे श्यामाजी कृष्ण वर्मा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फरैजी आंदोलन की शुरुआत किसने की? तो फैजी आंदोलन का शुरुआत 1918 ईस्वी में हुआ था। इसकी शुरुआत हाजी शरीयतुल्लाह ने की थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इस आंदोलन की शुरुआत शुरुआत पूर्वी बंगाल के ग्रामीण क्षेत्रों में हुई थी। शुरुआत में यह आंदोलन शांतिपूर्ण चला था, लेकिन बाद में यह आंदोलन हिंसक हो गया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, उन्नीस सौ उनतीस के कांग्रेस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का पताका किसने उठाया था? तो पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव लाहौर अधिवेशन में उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में पास हुआ था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? लाहौर उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन की, तो इसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी। इसी अधिवेशन में 26 जनवरी 1930 को प्रथम स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया था। और लाहौर अधिवेशन में नेहरू समिति की रिपोर्ट को निरस्त घोषित किया गया था तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन करने की घोषणा की गई थी। लाहौर अधिवेशन में पारित पूर्ण स्वराज के प्रस्ताव के अनुसार कांग्रेस के संविधान में स्वराज का अर्थ पूर्ण स्वतंत्रता या पूर्ण स्वराज होगा, ऐसा निर्णय लिया गया था। तो इसमें पूछा गया है आपसे कि कांग्रेस अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस के कांग्रेस अधिवेशन कहाँ हुआ, अगर पूछा जाए कहाँ हुआ था तो लाहौर में हुआ था। इसमें पूर्ण स्वराज का पताका किसने उठाया था? तो जवाहरलाल नेहरू ने उठाया था। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी फोर देखिए, यूरोपीय चित्रकारी का प्रवेश किसके दरबार में हुआ था? तो यूरोपीय चित्रकारी का प्रवेश आपके अकबर के दरबार में हुआ था। अकबर के समय में ही मुगल चित्रकला पर भारतीय प्रभाव, भारतीयों का प्रभाव गहरा हो गया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन क्या कर रहा है, समाजवाद का समर्थक कौन था और 1933 में ब्रिटिश शासन देसी राज्य और जमींदारवाद और पूंजीवाद को उखाड़ फेंकना चाहता था। तो जवाहरलाल नेहरू समाजवाद के मुखर समर्थक थे। उनका कहना था कि वो एक ऐसे भारत का निर्माण चाहते हैं जिसमें सभी को समान अधिकार प्राप्त हो। वे राजसत्ता के घोर आलोचक थे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका जवाहरलाल नेहरू। तो ये आपका बी ऑप्शन है, वो राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टी सिक्स, और अठारह सौ सत्तावन में भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन, देखिए गवर्नर अठारह सौ सत्तावन में भारत का गवर्नर जनरल आप लॉर्ड कैनिंग थे। गवर्नर जनरल के पद पर कैनिंग की नियुक्ति अठारह सौ छप्पन ईस्वी में हुई थी और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अठारह सौ अंठावन की संधि में नियम पारित कर भारत का शासन कंपनी से पहले कंपनी शासक शासन कर रही थी, उसके बाद ये शासन का बागडोर ब्रिटिश सरकार के हाथों में चला गया था। तो जो गवर पहले जो गवर्नर जनरल का पद हुआ करता था उसको चेंज करके बदल कर वायसराय कर दिया गया था। तो अगर पूछा जाए कि भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन है तो लॉर्ड कैनिंग है, और भारत का पहला वायसराय कौन है तो ये हो जाएगा आपका लॉर्ड कैनिंग ही हो जाएगा। कैनिंग, कैनिंग ने न्यायिक सुधारों के अंतर्गत इंडियन हाई कोर्ट एक्ट 1861 के द्वारा बम्बई, कलकत्ता तथा मद्रास के में एक एक उच्च न्यायालय की स्थापना की थी। तो ये भी इम्पोर्टेंट है कि जो बम्बई, कलकत्ता और मद्रास के उच्च न्यायालय की स्थापना किसने करवाई थी, तो लॉर्ड कैनिंग ने करवाई थी। भारत का पहला वायसराय कौन था, तो लॉर्ड कैनिंग ही था। तो इसका ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किताब उल हिंद पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अलबरूनी द्वारा किताब उल हिंद लिखी गई थी। किताब उल हिंद अर्थात तहकीक हिंद की रचना अरबी भाषा में की गई थी और ये अलबरूनी द्वारा की गई थी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आपका निम्नलिखित युग में से कौन से सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ देखिए, एक साइड आपका लेफ्ट साइड में मरुस्थल दिया हुआ है, राइट साइड में किस देश में है ये मरुस्थल अवस्थित है वो देश का नाम दिया हुआ है। ऑप्शन, ऑप्शन से देखते चलते हैं। आप देखिए कि आ, सेनोरन है मरुस्थल है वो आपका साउथ, इसका सही आंसर है संयुक्त राज्य अमेरिका में है ये। तकला, तकला मकान जो है वो मरुस्थल चीन में है। कराकुम है वो तुर्कमेनिस्तान में है। ऑप्शन नंबर डी जो है गिब्सन, ये आपके पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है मरुस्थल है। तो ये आपका ऑप्शन दिया हुआ, इस इधर देश दिया हुआ है ब्राजील, जो कि गलत है, ये क्या होना चाहिए था, ऑस्ट्रेलिया होना चाहिए था। तो ऑप्शन नंबर डी जो है ये सही से सुमेलित नहीं है, तो ये आपका सही आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टी नाइन, निम्नलिखित नदियों में किसके मुहाने पे पक्षी के पंजे की आकृति वाला डेल्टा बनता है?
अब देखिए कि नदी के जो अंतिम भाग होते हैं वहाँ पे क्या होता है, ढलान कम होता है, जिसकी वजह से वहाँ पे सिल्ट ज़्यादा होता है और वहाँ पे सिल्ट ज़्यादा होगा तो क्या होगा, डिस्चार्ज वहाँ का कम हो जाएगा, मतलब कि नदी की परिवहन शक्ति क्या हो जाती है, कम हो जाती है, जिससे सिल्टिंग होने लगता है, मतलब अवसादों का निक्षेपण होने लग जाता है, मतलब सिल्ट जमा होने लग जाते हैं। वही सिल्ट जमा होने लग जाएंगे तो क्या होगा, डिस्चार्ज उसका कम हो जाएगा, मतलब नदी की परिवहन शक्ति कम हो जाएगी। इस निक्षेपण से जो सिल्टिंग होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, एक स्थल रूप का निर्माण, एक प्रकार का विशेष स्थल रूप का निर्माण हो जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं, डेल्टा कहते हैं। तो देखिए अब होंग होंग हो है, ये किस प्रकार का डेल्टा बनाता है, चपटाकार आकार का ये डेल्टा बनाता है। नील नदी जो होती है वो त्रिभुजाकार डेल्टा बनाती है। डेन्यू नदी जो होती है वो त्रिभुजाकार डेल्टा बनाती है। आपका मिसिसिपी जो है ये पंजाकार डेल्टा बनाती है। तो आपसे यही क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कौन सी नदी पंछी के पंजे की आकार आकृति वाला डेल्टा बनाती है, तो क्या हो जाएगा, मिसिसिपी। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, निम्नलिखित में से कौन द्वितीय प्रदूषक है? अब देखिए द्वितीय प्रदूषक, प्रदूषक इट मीन्स पॉल्यूटेंट, तो आपके होते हैं प्राइमरी पॉल्यूटेंट और सेकेंडरी पॉल्यूटेंट होते हैं। प्राइमरी जो हुए वो जो प्राथमिक प्रदूषक होते हैं वो ऐसे वायु प्रदूषक होते हैं जो सीधे स्रोत स्रोत से सीधे वायु में मिल जाते हैं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, जो हम कार्बन मोनोऑक्साइड जो हुआ, सल्फर ऑक्साइड हुआ, नाइट्रोजन ऑक्साइड हुआ, ये सारे जो होते हैं डायरेक्टली एयर में मिल जाते हैं। तो ये आपके प्राइमरी पॉल्यूटेंट यानी प्राथमिक प्रदूषक हुए। और जो द्वितीय प्रदूषक है वो प्राइमरी पॉल्यूटेंट किसी चीज़ से मिलके जो बनता है, प्राइमरी पॉल्यूटेंट और कोई दो दो प्राइमरी पॉल्यूटेंट मिलके जो बनाते हैं उसे सेकेंडरी पॉल्यूटेंट कहेंगे, इट मीन्स द्वितीय प्रदूषक कहेंगे। जैसे स्मॉग हो गया, ओजोन हो गया, ये सारे आपके क्या हो गए, सेकेंडरी पॉल्यूटेंट हो गए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आपका स्मॉग क्या है वो द्वितीय प्रदूषक हुआ यानी सेकेंडरी पॉल्यूटेंट हुआ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, डाचीगम राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो डाचीगम राष्ट्रीय उद्यान मुख्य रूप से हंगुल या कश्मीरी स्टैग के लिए प्रसिद्ध है। हंगुल लाल हिरन की एक उप प्रजाति है जो केवल कश्मीर में पाई जाती है और ये ये उद्यान कहाँ अवस्थित है? जम्मू एवं कश्मीर राज्य में स्थित है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, डाचीगम राष्ट्रीय उद्यान जो कि कश्मीर में अवस्थित है वो आपके हंगुल या कश्मीरी कश्मीर स्टैग के लिए फेमस है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फोर्टी टू, निम्नलिखित में से कौन भारत में ग्रामीण रोजगार का सबसे बड़ा कार्यक्रम है? अब देखिए ऑप्शन आपके क्या क्या दिए हुए हैं, मनरेगा, ट्राइसेम, काम बदल काम के बदले अनाज, कौशल विकास कार्यक्रम। तो मनरेगा जो है आपका भारतीय भारत में ग्रामीण रोजगार का सबसे बड़ा कार्यक्रम है। मनरेगा है क्या? राष्ट्रीय, पहले क्या था मनरेगा, नरेगा था, मतलब राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार योजना। इसका शुभारंभ आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले में 2 फरवरी 2006 को हुआ था। उसके बाद इसका नाम बदल के नरेगा को मनरेगा कर दिया गया। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार सॉरी रोजगार गारंटी योजना है। मनरेगा एक वित्तीय वर्ष में 100 दिन के लिए रोजगार की वैधानिक गारंटी प्रदान करता है, जो अन्य योजनाओं की तुलना में इसे विशेष बना देता है। आप देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन 43 कर रहा है, इंसिनरेटर का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके लिए किया जाता है? तो ये आपका होता है सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट में इसका यूज़ करते हैं हम। ये जो सॉलिड वेस्ट सॉलिड वेस्टेज जो होते हैं उसको हम कूड़ा कचरा को जो एक इकट्ठा कर उसे जला देते हैं, इस इसे ही आपको इंसिनरेटर्स कहते हैं। तो आपका 43 का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, कूड़ा कचरा जलाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 44, आइंस्टीन को निम्न में से उनके किस सिद्धांत के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो आइंस्टीन को प्रकाश विद्युत के सिद्धांत के लिए उनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था। और ये कब दिया गया था? 1921 ईस्वी में। और किस किस में दिया गया था? तो ये इनको फिजिक्स का में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। इन्होंने आ, क्या आ, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का खोज किया था, जिस जिस पे इनको नोबेल पुरस्कार दिया गया था प्रकाश विद्युत के सिद्धांत के लिए। तो ऑप्शन नंबर बी आपका फोटो इलेक्ट्रिक जो हुआ प्रकाश विद्युत, तो ऐसे ही फोटो इंग्लिश में फोटो इलेक्ट्रिक बोलते हैं, तो इनका इसी का सिद्धांत इन्होंने दिया था, जिसकी वजह से इनको फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार 1921 ईस्वी में दिया गया था। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 45 कह रहा है सूची वन और सूची टू को सम्मिलित कीजिए और सूचियों के बीच दिए गए कूट से सही उत्तर चुनिए। मैच करना है आपको। और देखिए वन पहला है वन अनुसंधान संस्थान, ये कहाँ है आपका? देहरादून में। भारतीय चारागाह एवं अनुसंधान संस्थान झांसी में है। केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान आपका जोधपुर में है। अब भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान आपका नई दिल्ली में है। तो ये मैच हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 46 निम्नलिखित लोहा एवं इस्पात कारखानों में से कौन कच्चे माल क्षेत्र के समीप नहीं है? देखिए ऑप्शन देखिए, जमशेदपुर, राय, राउरकेला, दुर्गापुर। जमशेदपुर झारखंड में है, राउरकेला आप राउरकेला आपको उड़ीसा में है, दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में है। अब देखिए लौह इस्पात कारखानों के लिए क्या क्या मटेरियल हमें कच्चे माल की जरूरत होती है। तो पहला तो इसके लौह अयस्क चाहिए, कोयला चाहिए, जिस, जिस हम लौह अयस्क से लोहा निकालने के लिए मैग्नीज, चूना पत्थर, सिलिका, ये सारी चीज़ों की ज़रूरत है। और ये सारे आपको क्या झारखंड, उड़ीसा ये में आपको आ, मिलते हैं, तो ये कच्चे माल इनको यहाँ पे मिल जाते हैं। लेकिन सेलम जो है वो तमिलनाडु में है, जहाँ की कच्चे माल की उपलब्धता नहीं है। मुख्य रूप से ईंधन के लिए कोयले का आयात यहाँ किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 47, सूची एक और सूची बी को आपको मिलाना है। अब देखिए आपका ये पहला सूची वन है जो नगर को कर रहा है और ये किस नदी पे है वो नगर बसा हुआ, दूसरा सूची नदी को है। तो ये देखिए खार्तूम है जो कि कहाँ है, सूडान में है, वो नील नदी पे अवस्थित है। दूसरा भी है ब्राजबेले, ब्राजबेले कांगो, मतलब जो कि कांगो नदी पे अवस्थित है, मतलब जैर नदी पे। सी ऑप्शन है रॉटरडम, रॉटरडम नीदरलैंड में है जो कि राइन नदी पे अवस्थित है। तो ये सी का फोर हो जाएगा राइन। खार्तूम क्या हो गया, नील से मैच होगा, ब्राजील जैरे से हो जाएगा। और पेरिस जो है जो कि फ्रांस में है वो क्या है, सेन नदी पे के निकट है, अवस्थित है। तो ये सारे मैच हो गए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 48, भारत सरकार ने वन संरक्षण अधिनियम किस वर्ष में अधिनियमित किया था? तो वनों के संरक्षण के लिए वन संरक्षण अधिनियम 1980 है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1980। हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं 49, निम्नलिखित में से किस निम्नलिखित दरों में से किससे होकर ले जाने का रास्ता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जोजिला। देखिए कश्मीर के जोजिला दर्रे से होकर श्रीनगर से हम लेह जाते हैं। इस दर्रे से होकर जोजिला टनल बनाई जा, इस दर्रे में जोजिला टनल बनाई जा रही है जो लेह लद्दाख क्षेत्र को पूरे वर्ष जोड़ेगी। और बनिहाल जो दर्रा है, जो ऑप्शन नंबर डी कह रहा है, वो पीर पंजाल श्रेणी में स्थित है, यह जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है। चुम्बी घाटी तिब्बत में स्थित है, यह तिब्बत को सिक्किम और भूटान से जोड़ती है। सिपकिला दर्रा हिमालय के रास्ते को चीन से जोड़ता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 50, निम्नलिखित में से किससे किसमें किसमें 4000 मेगावाट क्षमता का सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने की योजना की है? तो भेल यानी भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड और power grid corporation of India limited ने संयुक्त रूप से विश्व का सबसे बड़ा 4000 मेगावाट क्षमता का सौर ऊर्जा संयंत्र राजस्थान के जयपुर में स्थापित करने की योजना बनाई है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी राजस्थान। और किन किन लोगों ने मिलकर बनाने का ये किया है? तो भेल यानी भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड और power grid corporation of India limited. और ये जयपुर राजस्थान के किस शहर में? तो ये जयपुर शहर में स्थापित करने की योजना बनाई गई। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 51, निम्नलिखित झीलों में से कौन विश्व का प्राचीनतम तथा सबसे गहरी झील है? तो विश्व का प्राचीनतम तथा सबसे गहरी झील रूस के साइबेरिया क्षेत्र में स्थित है और वो कौन है? बैकाल झील। ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर होगा। इसकी गहराई 1637 मीटर यानी कि पाँच हज़ार तीन सौ उनहत्तर फीट गहरी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। फिफ्टी टू, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ गर्म जल स्रोत दिया हुआ और कहाँ अवस्थित है उस प्लेस मेंशन किया हुआ है। तो मणिकरण हिमाचल प्रदेश में सही है। देखिए ज्वालामुखी है, तो ज्वालामुखी आपका जो है ये अंडमान सागर में पोर्ट ब्लेयर के नज़दीक उत्तर पूर्व में स्थित आप जो है वो सक्रिय ज्वाला ज्वालामुखी है। तो ये आपका जो मिलाया हुआ है जम्मू एवं कश्मीर से, तो ये गलत है, यहाँ कोई भी ज्वालामुखी नहीं है। आप देखिए नेक्स्ट है सी अनहोनी, ये आपका मध्य प्रदेश में है। डी ऑप्शन कह रहा है तप्तपानी, ये उड़ीसा में अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 53, निम्नलिखित में से कहाँ सदाबहार वन पाया जाता है? तो सदाबहार वन जो है इसका विस्तार पश्चिमी घाट जिसको सह्याद्री बोलते हैं, उत्तर पूर्व भारत और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पास क्षेत्रों में सदाबहार वन पाया जाता है। सदाबहार वन वैसे ही जगहों पे पाया जाएगा जहाँ की औसत वर्षा 250 सेंटीमीटर हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 54, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी पर्वत है? तो विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के इक्वेडोर में स्थित माउंट कोटोपैक्सी और निष्क्रिय ज्वालामुखी एकांग एकांगुआ दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, Mount Cotopaxi. Next question देखते हैं 55, निम्नलिखित में से कौन से शीतोष्ण घास के मैदान यूरेशिया में पाए जाते हैं? शीतोष्ण घास के मैदान जिनको हम स्टेपीज कहते हैं, जो कि यूरेशिया में पाए जाते हैं। तो इसका, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राम सेतु राम सेतु शुरू होता है। तो राम सेतु भारत के पंबन द्वीप के अंतिम छोर से प्रारंभ होकर श्रीलंका के मन्नार द्वीप तक होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखते हैं 57, संयुक्त राज्य संयुक्त राज्य अमेरिका के दक्षिण कैलिफोर्निया में स्थित मृतक घाटी डेथ वैली निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, रिफ्ट घाटी का। देखिए आपका जो रिफ्ट घाटी या दरार घाटी जो है एक महत्वपूर्ण स्थलाकृति है जो कि दक्षिण कैलिफोर्निया की डेथ वैली का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 58, राज्य के नीति निर्देशक तत्व सहज अध्ययन के लिए निम्नलिखित में से कौन से भागों में विभाजित किए जा सकते हैं? तो सहज अध्ययन के लिए नीति निर्देशक तत्व को समाजवादी, उदार, वैदिकतावादी और गांधीवादी तीनों तीन भागों में हम विभक्त करते हैं। अब बात की जाए राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख किस पार्ट में किया गया है, तो इसका पार्ट फोर है। और किस आर्टिकल की बात अगर की जाए तो ये आर्टिकल थर्टी सिक्स से फिफ्टी वन के अंतर्गत भारत के नीति निर्देशक तत्व है। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा बार पूछा गया है कि भारत के नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिए गए हैं, तो ये आयरलैंड से लिए गए हैं।
तो अगर क्वेश्चन के आंसर की बात की जाए तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 59, निम्न गवर्नर जनरलों में से किसने कांग्रेस का अत्यधिक अल्पसंख्यक लोगों का प्रतिनिधित्व करने वाली कहकर उपहास मतलब मजाक किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा लॉर्ड डफरिन ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब की गई थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी के समय की गई थी और इस समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड डफरिन था। और इसी ने सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यकों की संस्था कहकर इसका भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का मजाक बनाया था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन किस वर्ष हुआ? तो भारतीय संसद में दो सदन होते हैं, राज्यसभा और लोकसभा, और राष्ट्रपति से मिलकर भारतीय संसद का निर्माण होता है। राज्यसभा को हम अपर हाउस कहते हैं, उच्च सदन कहते हैं, लोकसभा को लोअर हाउस यानी निम्न सदन कहते हैं। राज्यसभा एक अस्थायी निकाय है, इसके सदस्यों की संख्या 250 से अधिक नहीं हो सकती है और राज्यसभा कभी भी विघटन नहीं होता। ये सारे लाइंस इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसके एक तिहाई सदस्य दो वर्षों के पर सेवानिवृत्त हो जाते हैं। सर्वप्रथम इसका गठन तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को हुआ था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा नाइनटीन फिफ्टी टू में सर्वप्रथम गठन हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सरकारिया आयोग में निम्नलिखित संबंधों में से किसकी समीक्षा हेतु स्थापित किया गया था? तो सरकारिया आयोग का गठन उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में किया गया है। इसने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में सरकार को सौंपी थी। इस रिपोर्ट में राज्यों को अधिक और अधिक वित्तीय स्वतंत्रता दी जाने की सिफारिश की गई थी। तो देखिए यहाँ पे आपका अगर ऑप्शन से देखा जाए तो इसमें किसकी समीक्षा की गई थी? केंद्र तथा राज्यों के मध्य समीक्षा हेतु स्थापित किया गया था इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटी टू, संविधान में निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन एक उपबंधित करता है कि मत बराबर होने की दशा में लोकसभा के अध्यक्ष का मत निर्णायक होगा और वह उसका प्रयोग करेगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आर्टिकल हंड्रेड जो है भारतीय संविधान के अनुच्छेद सौवें में यह कहा गया है कि जब सदन के समक्ष कोई प्रश्न होता है और विभाजन की घोषणा की जाती है और अगर दोनों पक्षों का मत बराबर हो जाता है तो इस दशा में लोकसभा के जो अध्यक्ष हैं वो उनका मत क्या होगा? निर्णायक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटी थ्री, भारतीय संविधान का अनुच्छेद चालीस राज्य को सार्थक कदमों हेतु परामर्श देता है। तो देखिए संविधान का अनुच्छेद चालीस जो है वो राज्य के ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है। यह राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल है। हम अभी पहले बात कर रहे थे नीति निर्देशक तत्वों के, तो ये आर्टिकल थर्टी सिक्स से फिफ्टी वन तक इनका वर्णन किया गया है। तो इसका सिक्सटी थ्री की आंसर की बात की जाए तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ग्राम पंचायतों के संगठन के संबंध में आर्टिकल फोर्टी सार्थक कदमों हेतु परामर्श देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटी फोर, भारतीय सांसद की लोक लेखा समिति पब्लिक अकाउंट कमेटी के अध्यक्ष को कौन मनोनीत करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लोकसभा का अध्यक्ष मनोनीत करता है। लोक लेखा समिति के अध्यक्ष के रूप में लोकसभा अध्यक्ष द्वारा परंपरा के अनुसार विपक्ष के किसी नेता को मनोनीत किया जाता है। इस समिति में कुल 22 सदस्य होते हैं। इनमें लोकसभा से 15 और राज्यसभा के 7 सदस्य होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस बाद में भारतीय संविधान के मूलभूत ढांचों की अवधारणा प्रतिपादित की गई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो केशव केशवानंद भारती जो हैं, इन्होंने भारतीय संविधान के मूलभूत ढांचों की अवधारणा प्रतिपादित की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 66, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से निम्न में से किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर में ये कहा गया है कि राष्ट्रपति को उनके कृत्यों के संचालन एवं शक्तियों का प्रयोग में सहायता करने के लिए मंत्रिपरिषद एक मंत्रिपरिषद होगा। संघ की मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होंगे और मंत्रिपरिषद का गठन प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 67, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत विधानसभा को विधान परिषद का सृजन करने का प्रस्ताव पास करने की इजाजत मिलती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आर्टिकल 169, 169, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? तो भारतीय संविधान का आर्टिकल 32 जो है वो जिसमें संवैधानिक उपचारों का अधिकार है, इसको संविधान की आत्मा कही जाती है। इस अनुच्छेद पर टिप्पणी करते हुए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान सभा में कहा था कि आ, मैं इस अनुच्छेद को सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानता हूँ, ऐसा अनुच्छेद जिसके बिना संविधान व्यर्थ हो जाएगा, और इसीलिए इसको संविधान की आत्मा या इसका हृदय कहा गया है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। 69 क्वेश्चन नंबर, नियंत्रक एवं लेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होती है। अपने पद से इसे अपने पद से उसे हटाया जाता है। तो इस, इसको अब सांसद के दोनों सदनों के संबोधन पे इसको राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जाता है। तो अगर अपने पद से इसे हटाया जाता है तो ये ये भी सही है, सांसद के दोनों सदनों के संबोधन पे। प्रथम स्पीकर जिनके खिलाफ लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था, तो प्रथम जीवी सावर मालवांकर जो हैं वो ऐसे प्रथम स्पीकर हैं जिनके खिलाफ लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था।
तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर, राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 71, केंद्र तथा राज्यों के मध्य शक्तियों के वितरण के लिए भारत का संविधान तीन सूचियों को, को प्रस्तुत करता है। आपका क्या है? राज्य सूची, संघ सूची और आपका हो जाएगा समवर्ती सूची। तो निम्न में से कौन से दो अनुच्छेद शक्ति, अनु, अनुच्छेद शक्तियों के वितरण को विनियमित करते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 4 और अनुच्छेद 5। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 72, अंतर्राष्ट्रीय परिषदों का निर्माण स्रोत है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, संवैधानिक प्रावधान। केंद्र तथा राज्यों के मध्य अथवा राज्यों के बीच के विवाद उत्पन्न अगर होगा तो इन विवादों का निपटारा करने के लिए एक ये अंतर्राष्ट्रीय परिषदों का निर्माण कर किया गया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा यह एक संवैधानिक प्रावधान है जो कि आपको अनुच्छेद दो सौ तिरसठ में है। इस अनुच्छेद के अधीन राष्ट्रपति को यह अधिकार दिया गया है कि वो इस परिषद का गठन करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 73, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपने पत्र से त्यागपत्र किसको लिख के दे सकता है? तो सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपने पद से त्यागपत्र राष्ट्रपति को लिख के दे सकता है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 74, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा में अनुसूचित जातियों के आरक्षण का प्रावधान किया गया था? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 330 के अनुसार लोकसभा में अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित अनुसूचित जनजातियों के के आरक्षण का प्रावधान है। वही अनुच्छेद 332 के अनुसार राज्यों की विधानसभा में अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों के आरक्षण सॉरी आरक्षण का प्रावधान है। केंद्र की बात करेंगे तो 330 और राज्य की बात करेंगे, विधानसभा की बात, राज्य की विधानसभा की बात करेंगे तो ये हो जाएगा 332 आर्टिकल। तो हमसे पूछा क्या है, भारतीय संविधान के आ, किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा में, लोकसभा की बात कर रही है तो किया जा रहा है तो आर्टिकल नंबर 330 इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखिए 75, उन मौलिक अधिकारों का चयन करें जो भारतीय नागरिकों को प्राप्त है परंतु गैर नागरिकों को प्राप्त नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, देखिए पहला है भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, ये सिर्फ और सिर्फ केवल भारतीय नागरिकों को ही मिला है। ऑप्शन नंबर बी कानून के सम, समक्ष समता, तो ये ये नहीं है। और देखिए थर्ड है आपका अल्पसंख्यक अल्पसंख्यकों का अधिकार, तो ये भी आपको सिर्फ भारतीय नागरिकों को ही प्राप्त है। संविधान के भाग थ्री में अनुच्छेद 12 से 35 तक मूल अधिकारों का वर्णन किया गया है जो कि भारतीय नागरिकों को सिर्फ प्राप्त है। अब देखिए 76 क्वेश्चन नंबर, अशोक मेहता समिति में निम्नलिखित में से निम्नलिखित समिति ने निम्नलिखित की सिफारिश की थी। तो अशोक मेहता समिति ने पंचायती राज की द्विस्तरीय सरकार की सिफारिश की थी। तो ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इस समिति का गठन कब हुआ था? इस समिति का गठन उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में किया गया था। अशोक मेहता समिति ने पंचायती राज प्रणाली की द्विस्तरीय सरकार की सिफारिश की थी।
अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस संशोधन में समाजवादी धर्मनिरपेक्षता और राष्ट्रीय एकता एवं अखंडता का शब्द भारतीय संविधान में जोड़ा गया था? तो ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है और हमेशा पूछा जाता है। फोर्टी फोर्टी टू अमेंडमेंट मतलब बयालीसवां संशोधन में भारत के संविधान में समाजवादी धर्मनिरपेक्षता एवं राष्ट्रीय एकता और एवं अखंडता शब्द जोड़े गए थे। इस, इसको इसको हम मिनी बयालीसवें संविधान संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी हम कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा आंसर इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी एट देखिए, निम्नलिखित में से किस वर्ष में संयुक्त राष्ट्र संघ ने परम गरीबी की परिभाषा अंगीकृत की थी? तो देखिए उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में संयुक्त राष्ट्र ने दो प्रकार की गरीबी, परम गरीबी एवं समग्र समग्र गरीबी मतलब एब्सोल्यूट पॉवर्टी और ओवरऑल पॉवर्टी परिभाषित की थी। तो ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अणुशक्ति विद्युत निगम लिमिटेड के एक संयुक्त उपक्रम है भारतीय परमाणु ऊर्जा निगम और, तो देखिए अणुशक्ति विद्युत निगम लिमिटेड जो है भारतीय परमाणु ऊर्जा निगम और राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम मतलब एनटीपीसी का एक संयुक्त उपक्रम है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एनटीपीसी, ऑप्शन नंबर डी। देखिए एट्टी नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित युग्मों में युग्मों में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? अब देखिए आपका है औद्योगिक वित्त, तो ये सिट भी सही है। सामाजिक सुरक्षा उपाय भारतीय निर्माण के लिए है, ये लाया गया था। ग्रामीण साख नाबार्ड है। ग्रामीण रोजगार क्या कह रहा है, S J S R Y, S J S R Y क्या है, स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार से, नाम से ये जाना जाता है। ये केंद्र योजना केंद्र सरकार द्वारा सितंबर उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में आरंभ की गए थे। यह योजना शहरी रोजगार से संबंधित है, ना कि ग्रामीण रोजगार से। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो सही से सुमेलित नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपके जो एट्टी से हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है, बीस क्वेश्चन आपके मैथ्स के हैं, तो इसका सॉल्यूशन आपको पीडीएफ के फॉर्म में उपलब्ध करा दिया जाएगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और आप, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.